और इस बीच एक और बड़ी खबर है बारमेर से हरी शौदरी को धमकी मिली है सोशल मीडिया पर धमकी मिली बीपी बना नाम के एकाउंट से धमकी मिली है तो पुलिस अब इस पूरे मामले की जाच कर रही है बायतु से विधायक हरीश चौधरी को धंकी देने का इमामला सामने आया है जानकर यह कि सोशल मीटिया पर उन्हें धंकी दी गई है और जो जिस प्रोफाइल से धंकी दी गई है बताया जा रहा है वीपी के नाम से बना ह हुआ है अब इस पूरे मामले को ले करके जाच जो है वो पुलिस में शुरू कर दी है खंगाला जा रहा है आई पी एड्रस निकाला जाएगा कि आखेर यह जो एकाउंट है यह किसने बनाया और इसके बाद कारवाई को आगे बढ़ाया जाएगा तो हरीश चौधरी को सो और बालो तुरा करूप करेंगे जहां का सियासी पारा रगातार हाई है रविन सिंग भाटी को धमकी मिली है निर्दली उमिद्वार रविन सिंग भाटी वहां से हैं कि रविन सिंग भाटी को जो की निर्दली उमिद्वार है सोशल मीडिया पर धमकी मिली और बड़ी बात यह कि धमकी में रोहिद गोदारा का नाम लिखा हुआ है रविन सिंग भाटी को इस धमकी में कहा गया है कि सुधर जाए नहीं तो अंजाम भूगतने के लिए तयार हुआ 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 है